तो अपने प्रेम भाई कह रहे हैं कि हो सकता है kaiju No. 8 और kaiju No. 9 खत्म हो जाएं। आखिर क्यों? kaiju No. 8 को मिराई के एरा वाले डाई काइजू की ही तलाश थी। क्या सच में kaiju No. 8 विलन है, ना कि kaiju No. 9? सो हे manga फैंस, क्या हालचाल आप लोगों के? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं kaiju No. 8 manga से रिलेटेड आपकी सारी थ्योरीज को क्लियर करूंगा। देवराज भाई, क्या आपने ये क्यू एंड ए वीडियो बनाई है? अरे नहीं मेरे दोस्त, ये क्यू एंड ए वीडियो नहीं है। इसके अंदर बस मैं kaiju No. 8 की manga से रिलेटेड बातें करूंगा और हम इस वीडियो के अंदर थोड़े प्रीवियस चैप्टर के बारे में भी बात करेंगे। आखिर कौन थे वो दो सामुराई जो kaiju No. 9 की बॉडी के अंदर थे। वैसे क्यू एंड ए वीडियो का आइडिया बुरा नहीं है। अगर इस वीडियो के अंदर कम से कम 500 comment हो जाएंगे तो हाँ, अगली वीडियो में लाऊंगा क्यू एंड ए पर, जिसमें मैं आपके हर एक क्वेश्चन का जवाब दूंगा, जैसे कि फेस रिवील कब करोगे एक्सेट्रा। वैसे मैं झूठ नहीं बोलूंगा, इस वीडियो के अंदर मैं ना फेस कैम वीडियो रिकॉर्ड करने वाला था, लेकिन कुछ बात जमी नहीं। कोई ना, जब अपने 50 के हो जाएंगे ना तो उसके बाद पक्का करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने फर्स्ट comment की तरफ, जहां पे वंश भाई कह रहे हैं कि kaiju No. 8 और kaiju No. 9 आखिरी बार बात करने के बाद मर जाएंगे। देखो, आपकी ये बात आधी अधूरी सच है। अगर आपने चैप्टर 113 थोड़ा ध्यान से देखा हो तो आपने एक चीज नोटिस करी होगी, जब काफका kaiju No. 9 के माइंड के अंदर गया था तो उसकी मुलाकात kaiju No. 9 से हुई थी, जब kaiju No. 9 मरने वाला था। और चैप्टर 113 के अंदर काइजू 9 काफका को बता देता है कि वो मर चुका है और जो काफका का अगला दुश्मन है वो है मिराई की एरा का डाई काइजू। और जब बात आती है काफका की डेथ की, वो kaiju No. 9 के बाद हुई थी। अभी भी कोई डाउट रह रहा हो तो comment में बेहिचक पूछ लेना। अब दूसरा comment आता है कि kaiju No. 8 को आखिर उस डाई काइजू की तलाश क्यों थी। देखो, ये comment एक तरह से कुछ बातें समझा भी रहा है और एक क्वेश्चन पूछ भी रहा है। समझाने की बात यह है कि ये बात सच है कि kaiju No. 8 को उस डाई काइजू की तलाश थी। और जब सवाल उठता है क्यों kaiju No. 8 को उस डाई काइजू की तलाश थी, तो मेरे हिसाब से मेरे को लगता है कि kaiju No. 8 को पता होगा कि ह्यूमैनिटी के अंदर ऐसा कोई भी नहीं जो कि इस डाई काइजू को मार सके, क्योंकि ये बात तो उसके दिमाग में बैठ ही गई थी कि उसको काइजूस को मारना है, किसी भी हालत में मारना है, चाहे वो कोई भी हो। अब तीसरा comment आता है आजाद शेख का, जो कि ये comment मुझे थोड़ा डिस्टर्बिंग सा लग रहा है, क्योंकि इस comment के अंदर थोड़े शब्दों के साथ ऊंच नीच का पापड़ा खेला जा रहा है। जितना मैं समझ पा रहा हूँ, भाई कह रहे हैं कि kaiju No. 8 को अपने फुल पोटेंशियल में अब तक दिखाया ही नहीं गया। और ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि अब तक हमने काफका को kaiju No. 8 की बॉडी में बस मुक्केबाजी करते हुए ही देखा है। और जब काफका चैप्टर 111 के अंदर अपने रैम्पेज मोड में आ गया था तो उस वक्त kaiju No. 8 ने अपने मुंह से ब्लास्ट चार्ज करा था, जो कि मेरे लिए और सबके लिए हैरानी की बात थी। तो हाँ भाई, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। चौथा comment है अपने किंग प्रो एडिट का, जो कि कह रहे हैं कि चैप्टर 115 के अंदर मीना मर जाएगी और काफका kaiju No. 9 पर गुस्सा करेगा। तो देखो भाई, सबसे पहले एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि kaiju No. 9 मर चुका है और जो इस समय मीना के सामने दुश्मन है वो और कोई नहीं, मिराई के एरिया का डाई काइजू है, जिसको kaiju No. 9 ने अब तक अपने अंदर स्टोर करके रखा था। और जहां बात आती है मीना के डेड की, तो देखो यार, इसका कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि ये चीज़ तो हमने अच्छे से देखी थी कि चैप्टर 114 के एंड पे उस डायकाइजू का अटैक मीना के ऊपर मार्क कर गया है, और ऐसा हो सकता है कि मीना चली जाए और काफका बजर्क होके गुस्से में कहें। दूसरा comment है मिस्टर जॉन का, जो कि कह रहे हैं कि kaiju No. 8 के अंदर शायद उस सामुराई की पावर आ जाए। नहीं आ सकती यार, वो तो एक ह्यूमन है ना, एक ह्यूमन की पावर दूसरे ह्यूमन में, और वो तो पहले से ही मर चुका है, वो कहाँ से पावर देगा काफका को। निश्चय भाई का कहना है कि ऐसा हो सकता है कि अब तक डिफेंस फोर्स के पास ऐसा नंबर सूट हो जो कि अब तक हमें दिखाया ना गया हो। हाँ हो सकता है, लेकिन उसका एक कंपैटिबल यूजर भी होना चाहिए। जब तक उसका कंपैटिबल यूजर नहीं मिलेगा तो वो सूट ऐसा ही पड़ा का पड़ा रहेगा, बिल्कुल वेपन नंबर सिक्स के जैसा। लेकिन अब तो उसका कंपैटिबल यूजर भी है जो कि इचिकावा रेनो है। स्टॉम भाई कह रहे हैं कि Kaiju No. 8 एक नई फॉर्म या फिर कोई एक नया अटैक को डेवलप करेगा मीना को बचाने के लिए। देखो काफका को ये काम करने से पहले अपने आप को जिंदा करना पड़ेगा, तो मेरे हिसाब से ऐसा हो सकता है या तो मीना को होशिनो बचाएगा या फिर नारुमी। किकोरू भी हो सकती है, लेकिन जहां बात आती है काफका की तो मेरे को नहीं लगता काफका बचा पाएगा। शुभांशु भाई कह रहे हैं कि kaiju No. 8 main villain है। अरे नहीं यार, वो क्यों होगा मेन विलन? जो खुद काइजू होकर इंसानियत को बचाने के लिए काइजू से लड़ रहा है, तो मुझे नहीं लगता ये मेन विलन होगा। रैंको भाई कह रहे हैं कि काफका मीना को बचा लेगा और हमें kaiju No. 8 की ट्रू पावर देखने को मिलेगी। देखो यार, सबकी उम्मीद काफका पर है कि काफका मीना को बचा लेगा, लेकिन मेरे हिसाब से तो मुझे नहीं लगता कि काफका बचाएगा, कोई और बचा लेगा या फिर मीना में खुद में इतना दिमाग है, यानी कि कुछ ट्रिक का इस्तेमाल करके बची जाएगी। सैम्पेड वाइब्स कह रहे हैं कि Kaiju No. 8 की फॉर्म एक डीमन की तरह है। हाँ बिल्कुल, मैं एग्री करूंगा, वो डीमन की तरह है। Tiny shot, I am your new subscriber, आपकी वीडियोस बहुत अच्छी होती है। अरे यार, बस यही तो सुनने के लिए मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ। अगर आप वीडियो देख रहे हो और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टीनी भाई इनको समझाओ जरा। इग्नोर भाई कह रहे हैं कि Kaiju No. 8 का ये फाइनल आर्क होगा। मुझे नहीं लगता, 200 चैप्टर तो प्लस करके ही चलेंगे ये लोग। अभिषेक भाई पूछ रहे हैं भाई आपकी एनर्जी कहाँ गई? अरे यार क्या बताऊं मैं आपको, जस्ट मैंने 30 मिनट की वीडियो रिकॉर्ड करी और उसके बाद मुझे पता चला कि Kaiju No. 8 का चैप्टर आ गया है, तो मैंने उसको भी रिकॉर्ड कर लिया, पर मैंने ये ध्यान ही नहीं दिया कि मेरी एनर्जी नहीं है, मतलब आवाज़ में एनर्जी नहीं है, एनर्जी का क्या ही बोलूं मैं। स्कल जेड गेमर पूछ रहे हैं क्या काफका सामुराई की पावर को अनलॉक करके उस मिराई की मॉन्स्टर से फाइट करेगा? देखो ऐसा हो सकता है कि हमें काफका और उस सामुराई के बीच का एक फ्लैशबैक देखने को मिले, और चांसेस ये भी है कि हमें ऑफिशियली ये बात पता चल जाए कि वो सामुराई काफका का फादर है, मतलब कि पापा के दादा के परदादा, बहुत पुराने। और जो बात आती है पावर्स की, तो मेरे हिसाब से ऐसा लगता है जैसा काफका खुद को Kaiju No. 8 में ट्रांसफॉर्म करता है, तो वैसे सामुराइज भी खुद को Kaiju No. 8 में ट्रांसफॉर्म करते होंगे, और वो सामुराई काफका को ये बताएगा कि Kaiju No. 8 की ट्रू पावर को कैसे यूज करना है। एडी गेमिंग कह रहे हैं कि काफका वापस आएगा, नो डाउट। भाई वो तो मेन कैरेक्टर है, उसका वापस आना जरूरी है, भले ही गोजो मर जाए लेकिन काफका मरेगा ये नहीं हो सकता।
भाई जब मेन कैरेक्टर ही मर जाएगा तो आगे कहानी को कौन लेके चलेगा, इचिकावा या फिर किकोरू? अखिल भाई कह रहे हैं कि अभी तो स्टोर को और बड़ा करा जाएगा क्योंकि अभी तो बहुत सारे सीक्रेट्स हैं जो कि रिवील होना बाकी है। मैं आपकी बात से पूरा सहमत हूँ क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे ट्विस्ट है जिनके बारे में हमें अब तक नहीं पता। चैप्टर 104 में जब मीना kaiju No. 9 के माइंड के अंदर थी तो kaiju No. 9 ने मीना को दो पर्सन दिखाए थे जो कि उसके पेट से बाहर नहीं निकले, और यही नहीं उनमें से एक तो सामुराई था जो कि होशिनो के जैसा लग रहा था। और मेरे हिसाब से तो ये लग रहा है कि इन दोनों पर्सन में से एक किसी ना तो किसी एक का kaiju No. 8 से एक ताल्लुक हो। और मैं जिन जिन बातों के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ ना, इन सभी चैप्टर्स की एक्सप्लेनेशन की वीडियो का लिंक मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहां से जाके देख लेना अगर आप अच्छे से समझना चाहते हो कि इन दोनों पर्सन को दिखाने के बाद kaiju No. 9 ने मीना को और क्या कहा था। गॉड बॉय कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि kaiju No. 8 और kaiju No. 9 मर्ज होकर उस डाई काइजू से फाइट करेंगे जिस हिसाब से सीरीज जारी है। देखो भाई, जो चीज सबसे पहले आपको समझनी पड़ेगी वो है कि kaiju No. 9 मर चुका है और इस बारे में तो गूगल ने भी बता दिया है हमें। आखिरी और लास्ट comment है डम्पलिंग भाई का, जो कि मुझे सुनने में सबसे ज्यादा तगड़ा लगा। भाई ने सबसे पहले मेरी वाली थ्योरी की तारीफ करी और अपनी वाली थ्योरी के बारे में बताया, जैसे कि kaiju No. 8 सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट काइजू है और जब वह उस केव के अंदर उस डाई काइजू से मिला तो उसने सोचा कि मैं उसका यूज कर सकूं और उसका यूज करके वो क्या करना चाहेगा, ऑब्वियसली उसका मिशन है ह्यूमैनिटी को डिस्ट्रॉय करना। तो इसके बाद kaiju No. 9 ने उस डाई काइजू को किसी ना तो किसी तरीके से अपने अंदर रख लिया और जब kaiju No. 8 ने उसके कोर को डिस्ट्रॉय करा तो वो डाई काइजू बाहर निकल गया। और ऐसा हो सकता है कि उस डाई काइजू का कोई बड़ा रोल ना हो, ये सिर्फ kaiju No. 9 का एक प्लान हो। जब मेरा कोर डिस्ट्रॉय होगा तो इसके बाद मैं इस काइजू को फ्री करूंगा। और ये बात तो हम सबको अच्छे से पता है कि kaiju No. 9 काफी ज्यादा इंटेलिजेंट है, इंसानों से भी ज्यादा, और वे अपने शातिर प्लान्स के साथ सिर्फ दो बार ही डिफीट हुआ है इंसानों से। और अगर देखा जाए तो kaiju No. 9 सिर्फ एक ही बार डिफीट हुआ है जब काफका ने kaiju No. 9 की भुस्सी भर दी थी। देखो डम्पलिंग भाई, मैं kaiju No. 9 की सिर्फ एक बार हार इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो सबसे पहले काफका से हारा, और अगर आप उसकी दूसरी फाइट को काउंट करे हो जिसमें उसने इसाओ शिनोमिया की बॉडी को हासिल कर लिया था तो वो तो उसकी एक जीत थी। पर हाँ, अभी की बात करें तो हाँ, वो इस समय हार चुका है। और आपकी ये प्रिडिक्शन मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी और ऐसा हो सकता है कि हमें kaiju No. 8 की manga में यही देखने को मिले। देखो अभी जिन भी लोगों की comment अभी रह गए हैं तो कोई बात नहीं, आप इसी वीडियो के comment में सारे सवाल पूछ लेना और मैं ऐसी ही वीडियो बनाकर आपके सभी डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। तो मैं ज़्यादा कमेंट्स को मेंशन नहीं कर पाया हूँ, अगली वीडियो में इस वीडियो के सारे कमेंट्स को मेंशन करूंगा। तो हाँ भाई, अच्छे अच्छे कमेंट्स करना क्योंकि मैं आप लोगों से अच्छे कमेंट्स की उम्मीद करता हूँ। और हाँ, मैंने अपने सेकंड चैनल के अंदर डेंडेडन सीरीज को स्टार्ट किया है जिसमें मैंने टर्बो ग्रेनी आर्क को पूरा अच्छे तरीके से कवर करके रखा है। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है और अपने सेकंड चैनल का भी जाकर सब्सक्राइब कर देना। तो अभी मैं चलता हूँ, अब मैं मिलूंगा आपको एक कमाल की वीडियो में। अभी के लिए सायोनारा।
Out here dancing alone. Can't make up your mind, mind.
Please don't waste my time, time, time.
Wake up to reality.